हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Nova agritech लिमिटेड पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में काफ़ी अच्छी आपको तेज़ी देखने को मिल रही है। रीजंस क्या हैं और क्या कुछ इसकी अपडेट है जिस वजह से इसमें अच्छी खासी तेज़ी आपको देखने को मिल रही है, और चार्ट पे भी हम डिस्कस करेंगे कि कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ कि भाई तेज़ी हमें क्यों देखने को मिल रही है। तो चलते हैं अपडेट की तरफ। मानसून जल्दी आने से उर्वरक कृषि रसायन शेयर में तेजी। मतलब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो मानसून है ना वो जल्दी आने की यहाँ पे उम्मीद की जा रही है, जिस वजह से भाई तेजी आपको देखने को मिल रही है। मानसून जल्दी आने के कारण F A C T, Nova agritech और रेल्स इंडिया जैसे उर्वरक और कृषि रसायन कंपनियों के शेयरों में तेजी देखी गई। विश्लेषकों ने कहा कि निवेशकों उम्मीद कर रहे हैं कि अच्छी बारिश से कृषि क्षेत्र को फायदा हो सकता है, जिससे उसके उत्पादन की मांग बढ़ेगी। साथ ही में अन्य कंपनियों के लिए विशेष तेजी की सिफारिश की। मतलब यहाँ पे एक उम्मीद के तौर पे देखा जा रहा है, क्योंकि मानसून जल्दी आ गई है, जिस वजह से आप देख सकते हो जो कृषि और उर्वरक से रिलेटेड, सॉरी कृषि कह रही हूँ, कृषि रसायन और उर्वरक से रिलेटेड जो जितने भी ये सेक्टर है, जैसे एफ ए सी टी और Nova agritech और रेल्स इंडिया जैसे में भाई तेजी आपको देखने को मिल रही है। अब हम चार्ट पे चलते हैं और बात करते हैं। तो फिलहाल हम चार्ट पे आ गए हैं और कल शायद दो तीन दिन पहले बताया था मैंने, हमारा टारगेट यहाँ पे 69.83 का है। इसके ब्रेकआउट के बाद मैंने बताया था, तो ये टारगेट आज हिट नहीं हुआ है और टॉप में स्पिनिंग टॉप बन रहा है, क्योंकि भाई यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस के पास बन रहा है। तो कल कंफर्मेशन मिल जाएगी कि कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। अगर भाई यहाँ पे कल बुलिश कैंडल बनी और ब्रेकआउट दिया तो फिर जो ये इसका हाई प्राइस था आईपीओ आने के बाद, क्योंकि आईपीओ जो अभी कुछ ही टाइम पहले लिस्ट हुआ था, तो पहला टारगेट ये रहेगा 77.19 का, और इससे ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली तो फिर हम डेप्थ के अकॉर्डिंग कैलकुलेशन यहाँ पे निकालेंगे, जो कि अभी टाइम है डेप्थ कंप्लीट होने में। अगर भाई ब्रेकआउट देता है तो डेप्थ के अकॉर्डिंग हम कैलकुलेशन करेंगे, वो आने वाली वीडियोस में मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। फिलहाल तो मैंने आपको टारगेट बता दिया, पहला कल के लिए यही रहेगा, आप कह सकते हो एक तरीके से 70 का ब्रेकआउट, ठीक है। अगर कल होता है तो भाई फिर ये जाएगा सेवेंटी सेवन तक, ठीक है। अगर वहाँ तक जाता है तो फिर प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये हाई लगाने के बाद कंटिन्यू स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिली थी, तो ये हो सकता है। और यहाँ पे जो मैं आपको बता रही हूँ सेवेंटी के आसपास का, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, पहले भी मल्टी टाइम यहाँ पे स्टॉक ने भाई करेक्शन दिखाई है, तो ये ब्रेकआउट होना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद अगर नीचे के लेवल हमें देखने को मिले तो वही स्पॉट इसका यहाँ पे fifty seven point nine one का रहेगा और इसके ब्रेकआउट के बाद सेकंड स्पॉट रहेगा forty seven point six five का। तो ये लेवल इंपॉर्टेंट लेवल है। बाकी आपका क्या कहना है स्टॉक के बारे में comment करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, इन्वेस्टमेंट से पहले एक बार खुद की एनालाइज जरूर कर लेना, क्योंकि इस वीडियो का motive only for education purpose है।